हेलो क्लास टेन के विद्यार्थीगण, आज इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं रियल नंबर के बारे में। इसके बारे में आपने ऑलरेडी पहले पढ़ा हुआ होगा। चलिए थोड़ी सी बात जो आपको मैं बतला दूं, जो आप जानते ही होंगे कि रियल नंबर कॉम्बिनेशन होता है किसका, रेशनल नंबर का, और साथ में किसका, इरेशनल नंबर का। यानी combination of rational number and irrational number is said to be real number. ये आपने पढ़ा हुआ होगा। अब इन दोनों का डेफिनेशन बतलाने वाला नहीं हूँ बिकॉज आपने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है नाइन्थ क्लास में। ठीक है, हमको क्या पढ़ना है इसमें, है ना, वो उस पर आ जाते हैं। जैसे अगर आप फाइव से ट्वेल्व को डिवाइड करोगे क्या आएगा, फाइव टू ज़ा टेन, रिमाइंडर क्या आ जाएगा आपका टू। बोलेंगे ये बतलाने की ज़रूरत क्यों है, तो बिल्कुल इसको बतलाने की ज़रूरत है जो आपने बचपन में पढ़ा है फाइव फोर थ्री क्लास में। इसमें आपने पढ़ा था कि जो डिविडेंड होता है वो बराबर होता है किसके, डिवाइजर इनटू कोशिएंट प्लस क्या, रिमाइंडर के। बोलेंगे हाँ ये तो पढ़ा था हमने, बिल्कुल पढ़ा था। ठीक है, तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि डिविडेंड के जगह पे क्या लिखो, जिसमें डिवाइड करना है यानी बारह, डिवाइजर जो डिवाइड कर रहा है, कोशिएंट यानी ये वाला पोर्शन यानी टू, और रिमाइंडर यानी नीचे वाला पोर्शन जो बचा हुआ है दैट इज टू। अब ये तो ट्वेल्व हो गया और इधर फाइव टू जो ten and ten plus two क्या हो गया ट्वेल्व। अरे ये तो सही है, ये तो मालूम है कि हाँ ये दोनों बराबर हो जाता है। तो क्या मैं इस स्टेटमेंट को, ये जो यहाँ पर लिखा हुआ है स्टेटमेंट ही तो है, divide dividend is equal to divisor into quotient plus remainder, this is a statement. और ये स्टेटमेंट क्या है, ट्रू है, सत्य है। देखो बारह बराबर बराबर बारह हो गया। तो किसी भी ट्रू स्टेटमेंट को हम ये भी बोल सकते हैं कि ये प्रूव्ड स्टेटमेंट है, बोलो ना, सही साबित करा गया है, इसको प्रूफ करके दिखाया गया है, प्रूफ करके दिखाया हमने, है ना। तो जो स्टेटमेंट प्रूव्ड होता है उसी को एक नया नाम से जाना जाता है, उसको बोला जाता है लेमा। यानी लेमा क्या है, एक प्रूव्ड स्टेटमेंट है जो आपको यहां पर दिख रहा है, और इस प्रूव्ड स्टेटमेंट का यूज किया जाता है टू प्रूव्ड, है ना, प्रूव करने के लिए अदर स्टेटमेंट्स, दूसरे स्टेटमेंट को प्रूफ करने के लिए, ठीक है ना। जैसे अब इसका है, अब इसका यूज हम बहुत सारे स्टेटमेंट को या बोल सकते हैं बहुत सारे प्रॉब्लम को सोल्व करने में यूज करते हैं, है ना। Example H C F, H C F को निकालने में हमारी ये सहायता कर देता है। तो दिस इज कॉल्ड लेमा। कोई दिक्कत है लेमा समझने में? ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अगर आप ध्यान से देखो, देखोगे, कभी आपने डिवीजन में ऐसा देखा है कि माइनस फाइव में ट्वेल्व से डिवाइड करा गया है, ऐसे जनरल नहीं देखा होगा, ठीक है।
या फाइव को डिवाइड किया गया है माइनस ट्वेल्व से, ये भी जनरली नहीं देखते हो आप, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमने जो यूज किया है नंबर, जैसे यहाँ पर डिनोटिंग करने की बारी आ रही है तो ध्यान दीजिएगा जो डिविडेंड होता है उसको डिनोट किया जाता है ए से, डिवाइजर को बी से, और इसको जस के तस क्यू से, और इसको किससे, आर से। तो इन दोनों के बारे में तो सोचना नहीं है, बट इन दोनों को आप शो करने के लिए ए और बी यूज कर सकते हैं, क्या कोई दूसरा यूज कर सकते हैं? तो बिल्कुल यूज कर सकते हैं, लेकिन क्यों नहीं यूज करेंगे, क्योंकि ये आदत बन चुकी है, है ना, बुक में भी है और हर जगह बोलने की यह आदत पड़ चुकी है। तो कोई और यूज करिएगा तो बार बार स्टेटमेंट में चेंज आएगा, है ना, और शो ऑफ करना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा। तो इसलिए ए बी इसको डिनोट करने के लिए यूज किया जाता है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो ए जो है वो हमेशा क्या होगा, पॉजिटिव होगा, और बी भी हमेशा क्या होगा, पॉजिटिव। देख लो ए कौन है इसमें, बारह पॉजिटिव है, बी क्या है आपका, फाइव पॉजिटिव है। तो ये जो स्टेटमेंट होता है ये पॉजिटिव इंटीजर के लिए पॉसिबल है। किसके लिए पॉसिबल है? पॉजिटिव इंटीजर के लिए। कोई दिक्कत यहां तक? बहुत ही सिंपल सा है। तो <clears throat> आपको जानना होगा कि ये क्या है, एक प्रूव्ड स्टेटमेंट है, तो इसको क्या नाम दे दिया गया, लेमा। क्या नाम दे दिया गया, लेमा। और ये डिवीजन से रिलेटेड है तो इसके आगे क्या लगा दिया गया, डिवीजन। और इसको बतलाने का काम किसने किया था, यूक्लिड जी ने किया था, तो इसलिए इसके आगे क्या लगा दिया गया, यूक्लिड। मिल करके बन क्या गया, बन क्या गया, यूक्लिड डिवीजन लेमा। ठीक है, बड़ा सिंपल सा है, है ना। लेमा जान गए, और लेमा में यूक्लिड और डिवीजन क्यों ऐड हुआ ये भी जान गए, क्योंकि ये डिवीजन से रिलेटेड लेमा था, है ना, और किसने निकाला था, यूक्लिड जी ने निकाला था, तो इसलिए इसका नाम पड़ गया यूक्लिड डिवीजन लेमा। कोई पूछेगा what is Euclid division lemma, तो क्या बोलोगे, for any positive, for any two positive, two positive integer, कौन कौन सा, एक है बारह और एक है पाँच, यानी एक हो गया ए और एक हो गया बी। तो for any two positive integer A and B, और क्यों पॉजिटिव है अभी बतलाया आपको, पॉजिटिव ही होता है हमेशा, पॉजिटिव के लिए ही ये स्टेटमेंट ट्रू है। कोई निगेटिव वैल्यू लोगे और इसको सोल्व करोगे नहीं होगा, कोई भी निगेटिव वैल्यू लोगे प्रूफ करोगे नहीं होगा, इसलिए पॉजिटिव। तो for any two positive integer A and B क्या होगा, there exist, there exist unique, है ना, होल नंबर, Unique whole number Q and R है ना। और वो कौन कौन सा होगा, ये होगा और ये आर होगा, ये क्यू और ये आर, और ये यूनिक होगा। यूनिक होगा इसलिए बिकॉज अब फाइव से लगा रहे तो टू ही लगेगा, थ्री तो लगने वाला नहीं है, तो यूनिक हुआ ना। यूनिक का मतलब क्या होगा, एक जैसा, मेरे जैसा कोई और नहीं, है ना। गाना सुना होगा आपने, तेरे जैसा यार कहाँ, है ना। तो समझाने के लिए मैं यूज कर रहा था कि यहाँ पर ट्वेल्व एंड फाइव जो है वो क्या है, पॉजिटिव है, है ना। और इसके लिए दो नंबर और आ रहे, एक ए और एक बी था, उसके लिए दो और नंबर आ रहे, क्यू और आर, है ना। In such a way, in such a way, और किस तरीके से ये कंबाइन है भाई, ए और बी के साथ क्यू और आर कैसे रिलेट है, तो यहाँ पर जैसे यहाँ पर dividend is equal to divisor into quotient plus remainder है, तो देखिए इस पे रखिए, डिविडेंड के जगह पे ए रखिए, तो क्या होगा बतलाइए, ए बराबर जल्दी क्या होगा, बी और क्वोशेंट के जगह पे क्यू और प्लस क्या हो जाएगा आर, यानी ए बराबर B Q plus R. This is the relation. और इसमें खासियत क्या, ए और बी क्या होगा, पॉजिटिव होगा। अरे बोल ना भाई, निगेटिव रख के देखोगे सोल्व ही नहीं होगा, ठीक है। मैं चेक कर रहा था, इसके नीचे नहीं जाना है भाई। तो ए बराबर बी क्यू प्लस आर, साफ साफ आप देखो। अच्छा एक और चीज़ जो नोटिस करने वाली है, फाइव से हमने डिवाइड किया ट्वेल्व को, जब भी तुम देखोगे डिवाइड किए होगे तो ये वाला जो होता है वो इस वाले से बड़ा होता है, रिमाइंडर से बी हमेशा बड़ा होगा। बोलो यस और नॉट, हमेशा। अब चेक करके देख लो एक बात। और रिमाइंडर क्या हो सकता है, रिमाइंडर या तो जीरो होगा, क्लियर, रिमाइंडर या तो जीरो होगा या तो जीरो से बड़ा होगा, और हमेशा इससे छोटा होगा। तो इस स्टेटमेंट को कैसे लिख सकते हैं बतलाइए, वेयर क्या लिखेंगे, जीरो से बड़ा और बराबर कौन हो सकता है, आर. जीरो से बड़ा हो सकता है, देखो यहाँ पे दो है, जीरो से बड़ा है, जीरो भी हो जाएगा, पूरा पूरा कट जाएगा तो जीरो हो जाएगा, लेकिन कभी भी बी से बड़ा नहीं हो सकता है। बी से हमेशा क्या होगा, छोटा। अब बोले क्यों, आ तो बी से बड़ा अगर हो जाएगा तो फिर तो लग ही ना जाएगा एक मरतबे। अगर मान लीजिए यह पड़ी पाँच रहेगा तो पाँच एकम पाँच हो जाएगा, तो फिर तो पूरा पूरा कट ही जाएगा। तो डिवीजन का वो मेथड तो होता नहीं है, पूरा पूरा कटाते हैं, कोशिश करते हैं, नहीं कटता है तो उसे कम लगाते हैं, तो फाइव टू जा टेन लगाया, टू रिमाइंडर बचा, जो क्या है पाँच से छोटा है, वही लिखा हुआ है। तो शर्त ये भी है, इसको भी दिमाग में आपको रखना है। बोलो समझ में आया? बहुत ही सिंपल सा यहाँ पर आपको कॉन्सेप्ट बतलाया गया है जो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि दिख नहीं रहा होगा आपको नीचे वाला, अब दिखा है ना, मैंने थोड़ा सा इसको हिलाया है स्टैंड को ताकि आपको दिख सके। मुझे लग रहा है कि वहाँ तक दिख रहा होगा <clears throat> और मैंने बोला भी है तो उससे मिला लीजिए। अब इसके नीचे नहीं जाऊँगा because this is the last portion जहाँ तक दिखाई दे रहा है। कोई दिक्कत यहाँ तक तो नहीं हो रही होगी, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा है ना। यहाँ पे तरीका था समझने का, इसको हमने जान लिया। मैं उदाहरण दे रहा हूँ, उससे मैं रिलेट कर रहा हूँ, ठीक है। तो यूक्लिड डिवीजन हमने लेमा जान लिया। क्या लेमा क्या एक प्रूव्ड स्टेटमेंट, कौन सा ए बराबर B Q plus R, division से रिलेटेड था इसलिए डिवीजन आगे लग गया, और यूक्लिड जी ने दिया था इसलिए यूक्लिड आगे लगा। तो यूक्लिड डिवीजन लेमा क्या होता है? For any two positive integer a and b there exist a unique क्या number q and r such a way that क्या ए बराबर b q plus r where zero से बड़ा होगा आर और बराबर हो सकता है, और आर से बड़ा कौन होगा बी। क्लियर कट है, समझ लोगे, याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बड़ा सिंपल सा होगा। अब चलो आगे बढ़ते हैं, एक और बतलाते हैं। जैसे अगर यहाँ पे 35 दिया हुआ है एक नंबर और यहाँ पे ये दिया हुआ है 50, क्लियर है, और मैं बोलूँ इसका एचसीएफ निकालो, बोलोगे ठीक है निकाल लेते हैं, और मान के चलो कभी तुमने सीखा नहीं है ये वाला तरीका, ए बराबर बी क्यू प्लस आर वाला तरीका, तो कैसे निकालोगे? बचपन में हमने सीखा था 35 से डिवाइड करेंगे किसको, 50 से, क्या होगा 1 35 होगा, माइनस करेंगे कितना आएगा 15, ये 35 को फिर यहाँ से हम यहाँ उतार देते थे, याद आया, और फिर कितना से लगेगा 2, ये हो जाएगा 30, फिर कितना होगा 5, फिर यहाँ से ये यहाँ जाएगा और 5 थ्री जा कितना हो जाएगा 15, कैंसिल हो गया। और बोलते थे कि जो हमारा एच सी एफ है वो कितना आया, 5 आया। बोलो यस और नॉट, क्लियर? यहाँ पे दिखाई दिया। अब मैं समझाता हूँ, क्या ये वन स्टेप है? बोलोगे नहीं सर, ये तो बहुत सारे स्टेप ले रहे हो, एक तो यहीं पे हुआ, दूसरा ये हुआ, तीसरा हुआ, है ना। और जब बहुत सारे स्टेप आप लेते हो तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं बतलाइए, सीरीज, है ना। क्योंकि जब एक स्टेप होगा उसको सीरीज नहीं बोलेंगे, सीरीज कब बोलेंगे? आपने देखा होगा ना सी-, सीरियल में सीरीज आता है, वेब सीरीज का नाम सुना होगा। वेब सीरीज क्या होता है, है ना, एक एपिसोड का लिंक दूसरे से होता है। एक एपिसोड को देखिएगा ना तो लास्ट में ऐसा कुछ करके छोड़ देगा ना कि लगेगा कि अरे अगला देखना ही देखना है, एक ही दिन में लोग ढेर लोग पूरा देख लेता है, है ना, क्योंकि वो हमेशा लास्ट वैसे ही करता है। यहाँ पे वैसा नहीं है, सीरियल वाला वेब सीरीज वाला बात नहीं है, बट बात यही है कि पहला वाला एपिसोड का लिंक दूसरे वाले से होता है। यहाँ पर भी इस वाले का लिंक इस वाले पोर्शन से है, इस वाले का इस वाले से है, और यहाँ पे स्टॉप हो रहा है, तो कहीं ना कहीं तो वेब सीरीज स्टॉप होता है, यहाँ पर भी ये स्टॉप हो गया। तो ये क्या है भैया, एक सीरीज है, ए सीरीज है ना, of well defined step, well defined step. और स्टेप जो इसमें यूज हुआ है वो कैसा है, वेल डिफाइंड है। बोलोगे ये क्या है, तो देखो 35 वन जा 35 ही तो लिखा गया है, 35 वन जा 70 थोड़ी लिखा गया है, that is well defined. Well defined का मतलब होता है सही, है ना। फिर घटाया गया तो 15 लिखा गया है, यहाँ पे 25 तो नहीं लिखा गया है, तो यहाँ पर इसको बोलेंगे this is the well defined step, है ना। क्लियर बात है, कोई दिक्कत यहाँ तक?
ठीक है। और फिर विच गिव्स ए मेथड, और इसका यूज करके, है ना, क्या करते हैं, एक मेथड बना लेते हैं, क्या करने का, to solve, to solve a problem, एक प्रॉब्लम को सोल्व करने का, जो खास तरीके का प्रॉब्लम है उसको सोल्व करने का। तो बतलाइए, इस सीरीज का यूज करेंगे ना हम, ये वेल डिफाइंड है ना, है ना, और, और क्या यूज करने में, फाइंड आउट करने के लिए किए थे, एच सी एफ। तो ये वाला जो बात हो गई, ये वाला, ये वाला पोर्शन, इसको क्या बोलेंगे, एल्गोरिथम। तो एल्गोरिथम हमने लिखा कि एल्गोरिथम क्या होता है, एल्गोरिथम एक प्रकार का क्या होता है, सीरीज होता है। किस टाइप का सीरीज होता है, वेल डिफाइंड स्टेप का, ठीक है ना, जिसमें अलग-अलग स्टेप यूज किए गए हैं और वो वेल डिफाइंड है, सही है, और उससे एक नया प्रॉब्लम, अ, बनाते हैं, वो क्या है, एच सी एफ यहाँ पर है। तो एल्गोरिथम लिखने से काम थोड़ी चलेगा। एल्गोरिथम में क्या यूज कर रहे हैं, इस वाले एल्गोरिथम में क्या यूज कर रहे हैं, डिवीजन। तो आगे क्या लगा देंगे हम, डिवीजन। और इसको भी देने का काम किसने कर-, करा था, यूक्लिड जी ने। किसने करा था, यूक्लिड। इसलिए इसका भी नाम क्या पड़ गया, यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम। क्लियर, बातें समझ में आई। लेमा में proved statement P Q plus R, उसमें स्टेप्स नहीं होते हैं, सीरीज नहीं होते हैं, ठीक है ना, लेकिन एल्गोरिथम में सीरीज होते हैं। दोनों में फर्क यही, उसमें मल्टीपल स्टेप्स नहीं होते हैं, इसमें मल्टीपल स्टेप्स होते हैं, ठीक है। क्या करेंगे, एक खास तरह का प्रॉब्लम सोल्व करने में यूज करेंगे, उसका स्टेटमेंट को प्रूव करने में करेंगे। इसमें भी वही हम करते हैं, तो ये तो अंतर नहीं होगा, दोनों में सेम कर रहे हैं, लेकिन उसमें मल्टीपल स्टेप नहीं है और इसमें मल्टीपल स्टेप है, तो दोनों में अंतर पता चल गया, सिंपल सा है, कोई दिक्कत तो नहीं हो रही होगी। और इसमें एक और बात जो सबसे इंपॉर्टेंट थी, मैंने क्या बोला था कि इस वाले को डिनोट किया जाता है बी से और इस वाले को ए से। तो सिंपल सी बात है, जब ये बी होगा और ये ए होगा तो ए हमेशा बी से क्या होगा, बड़ा होगा। ये बतलाने की जरूरत नहीं है, बहुत सिंपल सा है, कम से ज़्यादा तो लगता नहीं है ना, फिर डेसिमल में आएगा, है ना। और डेसिमल में जब डिवीजन में आएगा यहाँ पर कोशिएंट, तो फिर तो दिक्कत हो जाएगा, क्योंकि मैंने वो बोला है क्या कि, कि if two positive integer for any two given positive integer A and B there exist, है ना, two whole number Q and R. तो क्यू एंड आर क्या है, होल नंबर होना चाहिए, पॉइंट में नहीं आना चाहिए, है ना। पॉइंट में आता तो फिर 50 को आगे लिख करके 35 को यहाँ पहुंचा सकते थे, बट 35 यहाँ है, 50 यहाँ पर है, है ना। तो इसमें जो रिजल्ट आएगा वो हमेशा होल नंबर आएगा, बोलो यस और नॉट, ठीक है। और डेसिमल वाला प्रोसेस नहीं करना है, because फिर वो होल नंबर नहीं रह जाएगा। तो यहाँ तक मुझे लगता है कि क्लियर हो चुका होगा और कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी समझने में। चलिए बढ़ते हैं आगे, अगला एक क्वेश्चन आपको करवाते हैं और उसके बाद बतलाते हैं कि इसका यूटिलाइजेशन कहाँ पर है, इस मेथड का यूटिलाइजेशन कैसे होता है, कैसे इसका उपयोग होता है।
तो जान तो गए ही कि इसका यूज क्या करने में होता है, एचसीएफ निकालने में होता है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी, ठीक है। तो उसी को हम आगे बढ़ाते हैं और बतलाते हैं कि इसका यूज कैसे किया जाता है एक स्पेशल टाइप ऑफ क्वेश्चन को सोल्व करने में। जैसे बोलेगा using Euclid division algorithm find the HCF, साफ साफ बोल देगा एचसीएफ निकालो। किसका? दो नंबर दिए रहेंगे, एक नंबर जो है वो आपका दिया हुआ है 867 और एक नंबर जो है आपका दिया हुआ है 255। बोलेगा इसका एचसीएफ निकालो, ठीक है। तो एक तरीका तो आपने जान लिया भागा वाला नियम, वो भी इधर कर सकते हैं, करेंगे तो जल्दी होगा क्योंकि फिर माइनस करना है, बहुत सारा प्रोसेस है। तो पहले ही हम इधर कर लेंगे, करके देख लेते हैं। देखिए मैं आपको उपाय बताता हूँ जिससे जल्दी जल्दी होगा। एग्जाम में समय का बहुत बड़ा महत्व है, तो वो उपाय करना बहुत ज़रूरी है। 867 हो गया, कितना से लगेगा बताइए? 255 है तो कितना से लगेगा? 3 से लगेगा, 3 से लगाइए, है ना। और जब 3 से लगाइएगा तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, वन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, वन, कितना हो जाएगा? 16, फिर 1 हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा? 7, तो ये हो जाएगा 2 0 और ये हो जाएगा 1, कितना आया? 102। फिर नियम क्या था, इस वाले को यहाँ पे पहुँचाना है 255, कितना से लगेगा? 2, क्लियर, 204, कितना होगा? 51 घटाने पर। और फिर 102 को यहाँ से वहाँ पहुँचाएंगे, फिर लगाएंगे, कितना होगा? 102, ये क्या हो जाएगा? कैंसिल। यहाँ पर क्या आया? एचसीएफ क्या आया बतलाइए? 51 आया। तो ये पहले कर लेंगे, ये स्पीड में होगा because ऊपर नीचे जब लिखा रहता है तो घटाने में आसानी होती है, तो ये पहले कर लेंगे। अब स्पीड में यहाँ पे हम कर सकते हैं। बतलाइए इन दोनों में पहले डिसाइड करिए ए कौन होगा बी कौन होगा। तो बी छोटा वाला बी ए हो गया, ये बड़ा वाला ए हो जाएगा। लिखेंगे क्या? I know that, ऐसे करके ए बराबर क्या? बी क्यू प्लस आर, ठीक है। जहां पर 0 से बड़ा कौन होता है? आर इक्वल, और आर से बड़ा कौन होता है? बी। ऐसा ए के जगह पे क्या लिखेंगे? 867, बी के जगह पे क्या लिखेंगे? 255। कितना से लगाएंगे? अब देखिए कितना आसान, 255 में कितना से लगाए थे? 3, और रिमाइंडर हमारा कितना बचा था? 102, तो 102 लिख दिए। That is the equation number 1। Show कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं? छोटा सा स्टेटमेंट लिखिए, here R is not equal to 0, ठीक है ना। Then again, तो पुनः ये वाला स्टेप करेंगे, क्या यहां पर क्या हो जाएगा? <clears throat> Now A is equal to आपका हो जाएगा 255, 255 and B is equal to कितना हो जाएगा? 102, ठीक है ना। और प्रोसेस सेम, तो 255 में डिवाइड करोगे किससे? 102 से, तो 102 इंटू टू हो जाएगा और फिर कितना हो जाएगा? 51।
ठीक है, फिर अब अगेन लिख देंगे तो कोई दिक्कत नहीं, because हमने पहले बता दिया है। अगेन लिखेंगे, फिर 102 यहाँ पे लिखेंगे, ये वाला यहाँ पर, यानी जो डिवाइजर है वो डिविडेंड हो जाएगा, जो रिमाइंडर है वो डिवाइडर हो जाएगा। कोई दिक्कत, इक्यावन है ना यहाँ पर रिमाइंडर, तो इक्यावन डिवाइजर हो जाएगा। इक्यावन से 102 में करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो कट जाएगा तो कितना होगा, जीरो। तो बड़ा सिंपल सा बात है, जब तक जीरो नहीं आएगा तब तक छोड़ना नहीं है, और जैसे ही जीरो आ जाएगा एक स्टेटमेंट लिखेंगे, here r is equal to zero, then the then the last divisor is the HCF. तो लास्ट डिवाइजर जो है वो आपका एचसीएफ हुआ। तो एचसीएफ कितना हुआ, लास्ट डिवाइजर कौन है जो जीरो लाया है, 51 है ना, तो एचसीएफ आपका कितना हो गया, 51। तो इस तरीके से आपसे सवाल करा, करा जाएगा और आप इसका जवाब इस तरीके से दे सकते हैं। अगर आपको पूछा जाए कि यूक्लिड डिवीजन लेमा का यूज करके, एल्गोरिथम का यूज करके आपको एचसीएफ निकालना है तो आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, मिलाइए पहले उसे। क्वेश्चन क्या है, if the HCF of 65 and 117, इन दोनों का जो एचसीएफ है वो यदि इस फॉर्म में है, किस फॉर्म में, 65m माइनस 117, तो आपसे पूछ रहा है कि m का वैल्यू क्या है होगा। तो बड़ा सिंपल सा लॉजिक है। आपने देखा होगा जब हम लोग राम मोहन सोहन ऐसा करके क्वेश्चन बनाते थे एट क्लास में, एज से रिलेटेड, तो क्या बोलते थे, let the age of Mohan be five x ऐसा करके, और लास्ट में हम वैल्यू को फाइव एक्स से इक्वल करके निकाल लेते थे, है ना। यहाँ पर भी ये एच सी एफ किस फॉर्म में दिया हुआ है, एम के फॉर्म में है। इसमें मतलब एक वेरिएबल है जिसका वैल्यू निकालना है, और एक एच सी एफ निकालने का तरीका हम ऑलरेडी जानते हैं। बोलिए क्लियर है? तो यहाँ पर आप पहला क्या करोगे, ए और बी का डिसीजन लोगे, तो ए यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए इज इक्वल टू कितना 117, बी इज इक्वल टू कितना 65। फिर क्या लिखोगे, I know that क्या, ए इज इक्वल टू क्या, बी क्यू प्लस आर, यही ना स्टेप होगा यूज एच सी एफ निकालने के लिए। और यहाँ पर वो वाला शर्त जो है आपको बार बार लिखना पड़ेगा, ये थोड़ा सा बोरिंग काम है बट फिर भी लिखना है। जीरो से बड़ा कौन होगा आर, और आर से बड़ा कौन होगा बी, ठीक। अब ए के जगह पे हम लिखेंगे 117 और गुना करेंगे 65 से, मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा बतलाओ, 65 टू जा 130 हो जाता है, तो कितना से लगेगा 1 से, तो 1 लगाया, रिमाइंडर हमारा कितना आ जाएगा 52, ठीक है, क्लियर। अब क्लियरली पता है आपको कि जब तक रिमाइंडर जीरो नहीं आता है तब तक अगेन लगाते रहो, और जहाँ पे ए है वहाँ पर बी को बैठा दो, तो यहाँ पर जो बी होगा वो ए बन जाएगा, यानी कितना होगा 65, और उसके बाद जो रिमाइंडर है वो आपका बी बन जाएगा, यानी 52, ठीक है। और 52 में कितना से लगेगा 1 से, और क्लियरली पता है कि यहाँ पर 13 आएगा, रिमाइंडर कितना आएगा 13, क्योंकि 65 में 52 घटाओगे तो 13 आएगा।
117 में 65 घटाओगे तो 52 आएगा। कैसे आता है ये मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है, बगल में डिवीजन कर लो भाई तो जल्दी जल्दी होगा। उसके बाद फिर से दोबारा अगेन क्या होगा, 52 यहाँ पर होगा, is equal to remainder B बन जाएगा 13, कितना से लगेगा 4, और आपका रिमाइंडर कितना हो जाएगा 0। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, here R is equal to कितना 0, देन क्या लास्ट रिमाइंडर इज, है ना, लास्ट रिमाइंडर नहीं, लास्ट डिवाइजर इज क्या, द एच सी एफ, जो लास्ट डिवाइजर होगा वही एच सी एफ होगा, है ना, जो जीरो लाया। तो यहाँ पर एच सी एफ कितना हो गया बतलाइए, एच सी एफ यहाँ पर हो गया आपका 13, क्योंकि 13 से डिवाइड करने पर 52 को कितना आया था 0। अब हमारे पास एच सी एफ दो हैं, एक एच सी एफ आपका है 65 एम माइनस एक सौ सत्रह और एक जो एच सी एफ हमारा आया है वो आया है 13। बोलेंगे दो दो एच सी एफ आया है तो एक को एक मान लीजिए इक्वेशन, दूसरा को दो मान लीजिए। बोले कि ठीक है मान लेते हैं। अब क्या करेंगे, तो सबको पता है भाई कि यदि एल एच एस दोनों का बराबर होगा तो आर एच एस भी क्या होगा, बराबर होगा। ये बताया हुआ है ऑलरेडी। इसको अगर कोई किसी को समझाना हो ना तो कैसे समझाएंगे, देखिए बड़ा सिंपल सा है। मान लीजिए एच सी एफ नाम का एक आदमी है जिसके पास 5 रुपया है, ठीक है, और ये भी एच सी एफ है तो इसके पास भी कितने रुपए होंगे, 5 रुपये। एच सी एफ बराबर sixty five M minus one hundred seventeen है, तो मान लीजिए कि एक आदमी का नाम पैंसठ M minus one hundred seventeen है, अगर इसके पास 5 रुपये है तो इसके पास भी कितने रुपए होंगे, 5 रुपये होंगे, because H C F बराबर लिखा हुआ है इतना। और ये भी एच सी एफ है, इसके पास भी 5 रुपये है, तो इस वाले आदमी यानी 13 जो है, 13 नाम का जो आदमी है उसके पास भी कितने रुपए होंगे, 5 रुपये होंगे। अब देखिए इसके पास कितने रुपए, 5, इसके पास कितने रुपए, 5, तो ये दोनों आपस में बराबर हुए कि नहीं हुए बराबर, लिखा जा सकता है, इतना बोलने की ज़रूरत नहीं होती है, बट कुछ विद्यार्थी के लिए मैंने किया है ऐसा। तो फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट एंड क्या होगा सेकंड, ये दोनों इक्वल के रूप में लिखाएगा, यानी 65 एम माइनस एक सौ सत्रह बराबर कितना 13, तो 65 m is equal to कितना होगा 13, इसमें एम लगा हुआ है, इसमें नहीं लगा हुआ है, इसको उधर भेजो तो इधर माइनस में है तो क्या में जाएगा प्लस में, 65 m is equal to घट मतलब जोड़ोगे तो कितना होगा 130, तो एम बराबर कितना होगा 130 बाई कितना 65। क्लियर है, करोगे तो 6, अ, टाइम्स करने पर, है ना, ऐसा मुझे लग रहा था, लेकिन कितना 2 टाइम्स करने पर ही आ जाएगा, ठीक है। तो m का वैल्यू जो है यहाँ पर आया वो कितना आ गया 2। मैं एक बार देख लेता हूँ नीचे दिखाई दे रहा है कि नहीं।
तो एम का वैल्यू कितना आया? दो आया। अरे अरे, बड़ा बढ़िया जगह पे समाप्त हुआ है। एम का वैल्यू हमारा दो आया और यही तो लाना था। इसमें कोई दिक्कत हो रही है क्या? नहीं। एचसीएफ दिया हुआ था इस फॉर्म में, दो नंबर दिए हुए थे, तो इससे एचसीएफ निकल जाएगा, है ना। और एम का वैल्यू पूछ रहा है तो ये भी एचसीएफ होगा, और एक और निकाला मैंने एचसीएफ कितना, तेरह, वो भी एचसीएफ होगा। एचसीएफ एचसीएफ क्या होगा? बराबर, तो ये भी ये भी बराबर होगा। तो इन दोनों को बराबर के फॉर्म में हमने लिखा और एक ही वेरिएबल है उसका वैल्यू निकाल लिया, कितना आया? दो आया। कोई दिक्कत यहाँ तक? हमको नहीं लगता है कि दिक्कत यहाँ तक हुआ होगा। अगर है तो फिर आप कमेंट करेंगे, है ना। और अभी प्रीमियर हो रहा होगा वीडियो, तो कमेंट तो बिल्कुल कर ही सकते हैं। अगला सवाल जो पूछा जा सकता है आपसे, ये थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है। क्या है कि आपको पहले एचसीएफ निकालना है, किसका? 1651 का एंड किसका? 232 का। इन दोनों का पहले एचसीएफ निकालना है और फिर क्या करना है? शो करना है किसको? एचसीएफ को। किस फॉर्म में? तो इस फॉर्म में। किस फॉर्म में? तो 1651 m plus two hundred मतलब 2032 एन के फॉर्म में। इस फॉर्म में आपको एचसीएफ को शो करके दिखाना है, है ना, और वहाँ पर फिर आप एम और एन का वैल्यू बतला सकते हैं। तो लॉजिकल बात यह है कि पहले तो मुझे एचसीएफ निकालना पड़ेगा, क्योंकि एचसीएफ को ही मुझे शो करना है इस फॉर्म में। तो पहले हम एचसीएफ निकालेंगे। तो एचसीएफ का रूल क्या कहता है कि दोनों में से पहले डिसाइड करो कि ए कौन होगा, बी कौन होगा। ए होगा बड़ा वाला, बी होगा छोटा वाला। ए इज इक्वल टू क्या होगा? बी क्यू प्लस क्या आर. ए के जगह पे क्या लिखेंगे? 2032, 2032, बी के जगह पे 1651 मल्टीप्लाई वन से होगा, जो रिमाइंडर आएगा वो रिमाइंडर कितना आएगा बतलाइए, थ्री एट वन इतना आएगा। फिर अगेन लिखेंगे, रिमाइंडर जीरो नहीं आया तो 1651 बिकम्स ए और 381 बिकम्स बी, और इससे इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो मुझे लगता है फोर टाइम्स लगने चाहिए, फोर से लगेगा बिल्कुल, और ये हो जाएगा 127। कोई दिक्कत? फिर से रिमाइंडर जीरो नहीं आया तो फिर से अगेन 381 हो जाएगा ए, 127 हो जाएगा बी, लगाएंगे तो थ्री टाइम्स लगेगा, रिमाइंडर यहाँ पर क्या आ गया? जीरो। तो रिमाइंडर जैसे ही यहाँ पर जीरो आया, here remainder is equal to zero, then आपका एचसीएफ जो होगा वो कितना हो जाएगा बतलाओ भाई, 127। कोई दिक्कत? एचसीएफ निकालने का काम था, एचसीएफ हमने निकाल लिया। अब 127 को शो करके दिखाना है किस फॉर्म में, 1651 m plus two hundred two thousand thirty two N के फॉर्म में। कैसे दिखाएंगे? तो इसका एक तरीका मैंने निकाला है, आप अपने तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं, मेरा तरीका अच्छा लगेगा, मेरा तरीका अपना सकते हैं। सबसे पहले देखिए कि एचसीएफ जो है 127 किस इक्वेशन में है? कितने इक्वेशन है हमारे पास? तीन, एक, दो, तीन। तो उस इक्वेशन को चुनिए चुनिए जो बीच बीच में पड़ता हो, एकदम बीच में। तो मुझे लग रहा है कि यही पढ़ रहा है। और नहीं तो फिर ट्रिक वही है कि जिसका रिमाइंडर 127 हो मतलब एच हो, उसको चुन लीजिए। तो मैंने इसी को चुना है। तो सबसे पहले इसको लिख लीजिए, है ना? नाउ करके 1651 is equal to three eight one into four plus one twenty seven. Now ज़्यादा बेटर है कि ये हेयर लिख लीजिए। ये मैंने स्टेटमेंट को यहाँ से उठाकर यहाँ पर रख दिया है, इस वाले को, बीच वाले को। दो तरीका बताया मैंने, एकदम बीच वाले को चुनिए, नहीं तो है ना ऐसा चुनिए जिसमें एचसीएफ मौजूद हो 127। अब क्वेश्चन क्या बोल रहा है, शो करना है एचसीएफ को इस फॉर्म में, तो एचसीएफ को एक तरफ कर दीजिए और बाकी सबको एक तरफ, बिकॉज मुझे एचसीएफ को ही ना शो करना है। तो मैंने यहाँ पे किया। अब ध्यान से देखो कैसे होगा। सबसे पहले तो ये पूरा नंबर को पलट दो, तो three eight one into four into one twenty seven is equal to कितना होगा, 1651। बोलो हाँ या ना। अब 127 को इधर छोड़ दो, क्यों? क्योंकि मुझे एचसीएफ को यानी 127 को ही शो करके दिखाना है कि 127 को आप इस फॉर्म में लिख सकते हैं। किस फॉर्म में? इस फॉर्म में। तो 127 को एक तरफ, जिसको शो करना हो उसको एक तरफ। तो 1651 पहले पहले से था, और ये जो प्लस में है इधर आके क्या में होगा, माइनस में। 381 इंटू क्या, 4, ये प्लस में था माइनस में होगा, ठीक है ना। आई बात समझ में कोई दिक्कत? ये प्लस भैया गुना होता तो फिर भागा में चला जाता, प्लस है इसलिए नहीं जा रहा है। ये गुना आप सोचोगे कि भागा में जाएगा, ऐसा नहीं है। ये एक, एक टर्म है और ये दूसरा टर्म है, इतना तो पता होगा, उतना क्या जाए कैलकुलेशन में। अब आप देखो 127 127 हो गया, 1651 तो हमको लाना है तो इसको छोड़ देंगे। अब हम देख रहे हैं ना कि 381 जो है <clears throat> ये तो मुझे लाना नहीं है, ये तो एक्स्ट्रा हो गया, तो 381 को चेंज कर देते हैं। किस फॉर्म में? इस फॉर्म में। और इसमें मदद कौन करेगा? इधर कोई इक्वेशन देखते हैं जिसमें 381 भी हो और ये दोनों भी हो। अरे अरे पहला वाला देखो, अरे यहाँ पे तो है, तो बतलाइए कैसे लिखा जा सकता है 381 को? ध्यान से देखो तो इसको 381 को क्या ऐसे लिखा जा सकता है, जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ 3032 है इज इक्वल टू 1651 है इंटू वन है, अब प्लस 381 है। तो मैं इसको ऐसे ही छोड़ दूंगा 3032 को, और उधर जो प्लस में है 1651 इसको क्या मैं लिख देंगे माइनस में, और 381 अकेले रह जाएगा। अरे बोलो ना यस और नॉट, यानी जहाँ पे 381 है वहाँ पे ये लिखा जा सकता है। बोलोगे वन गायब है, वन का तो कोई वैल्यू में नहीं है, छोड़ो ना भाई। तो 381 के जगह पे देखो मैं ये लिख रहा हूँ 2032 माइनस सिक्सटीन फाइव वन और इंटू क्या हो जाएगा आपका 4, जो आप जानते हैं, लिखा हुआ पहले से।
बन गया भाई, बन गया, एकदम सिंपल। 127 127 छोड़ देंगे। 1651 1651 मतलब हो जाएगा। यहाँ पर देखिए माइनस हो जाएगा। अब देखिए ये फोर से गुना इन पूरा में होगा। तो 2032 इंटू क्या होगा? फोर। बोलो यस और नॉट. पहले इसमें से इसको गुना होगा ना, आगे माइनस लगा हुआ तो माइनस। अब ये देखो माइनस माइनस प्लस, अरे बोलना, और उसके बाद 1651 में गुना फिर से हो जाएगा किससे? फोर से। क्लियर है? माइनस माइनस प्लस और ये पूरा से गुना। प्रोसेस किया है मैंने 1651 को जस के तस छोड़ दिया, इसको मैंने गुना किया फोर से, इसको गुना किया फोर से, साइन अपना देख लिया मैंने। आगे माइनस था तो इसमें माइनस लगा और ये माइनस माइनस प्लस हो गया। मुझे लगता है यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं हो रहा होगा, लेकिन हमको इस फॉर्म में लाना है, यानी आगे कौन लाना है? 1651 ला के दिखाते हैं अभी तुरंत। मैं देख लेता हूँ कैमरा का पोजीशन की सही है ना। अरे अरे अरे, अब इसके नीचे जाएंगे तो फिर तो दिखाएंगे नहीं, अब मुझे थोड़ा सा ऊपर लिखना पड़ेगा। चलिए ओके, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ इस पोर्शन पे, यहाँ पे, ठीक है। अब देखो बड़ा सिंपल सा है, 127 127 हो जाएगा। मैं क्या बोल रहा हूँ कि इसको अब एक साथ रखना है, किसको? 1651 को। तो देखो एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, इसके आगे लगा हुआ है प्लस और इसमें भी प्लस लगा हुआ है। तो सोलह सौ इक्यावन, sixteen hundred fifty one into four में अगर हम 1651 को जोड़ेंगे तो क्या होगा? आप एक सवाल का जवाब दो। टू इंटू फोर में अगर आप प्लस करोगे टू को तो कितना होगा? मतलब चार दूनी आठ और प्लस टू यानी कितना हो जाएगा? टेन। यानी एक तरह से टू इंटू फाइव नहीं होगा, यानी two plus two into four को अगर टू से जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा? टू इंटू फाइव। यहाँ पर आप जो देख रहे हो 1651 और ये 1651 इंटू फोर, इसको हम 1651 इंटू फाइव लिख सकते हैं ना, क्योंकि ये एक हो जाएगा, ये चार, ये पाँच हो गया। अरे बोलना भाई। और उसके बाद यहाँ पे माइनस लगा हुआ है, यहाँ पे मैंने प्लस लगाया, क्यों? क्योंकि मुझे प्लस में लाना था। तो ये हो जाएगा 2032, तो मैंने 2032 लिखा। लेकिन ये जो माइनस था यहाँ पर इस इक्वेशन में, इस माइनस को मैंने किसके साथ जोड़ दिया? इंटू माइनस फोर के साथ, है ना। अब यहाँ पे रहे या चाहे यहाँ पे रहे, फर्क तो नहीं होगा, लेकिन मुझे इसको प्लस के फॉर्म में लाना था तो मैंने प्लस के फॉर्म में ला दिया। कोई दिक्कत? जहाँ पे एम के जगह पे आप साफ साफ देख सकते हो, एम के जगह पे क्या है? फाइव है, और एन के जगह पे क्या आपका है? माइनस फोर। आप आंसर मिलाओ, आपका आंसर मिल जाएगा। कोई दिक्कत है समझने में? आसान है।